मोधिजी सावतं, मोधिजी वेलकम, भाराण मताकी, पिजेपी, वंदेव, वंदेव सुदू 15, 16, एकनागरेe सुदू 15, 15, 16, 17, 16 सबभाई बंदेव, सबभाई बिले मोदेव, सबभाई, सबभाई जोडेव राज्यो सबार सांग्सात प्राक्तर मुख्ष मंत्री मानने अभी प्लप कुमार देप जी जसर्शी प्रधान मंत्री के दुटा हाथ तुले करता जोग श्माई मिले मंदीर उपहार देवर्जन अनुरद राक्छी जीतन मोजंदार आमादेर काक्रवनेर मननीट पार्थी मोदी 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 एबार आमादेर जर्शशी प्रधान मंत्री के फुलेर माला दिये उपहार दवार्जन न समस्त केंडिडेट देर आमी अनुरोद राक्षी लुटरोद राक्षी इनुरोद और आमादेर आमी अनुरोद देख जासे हैं एवारे आलोचना राखार्जन आमी उनुरुद राख्छी राइजी रूप मोख्ष मंत्री मानुनियो जीश्ण देबर्मन महदै के उनार मुल्लबाल आनोचना राखार्जन आमी आमंत्रों जानाची सबाहिके नवस्कार जतनो खुरमका मन्चे अबस्तित आमादेर यसस्त्री प्रधान मंत्री विकास पुरुष एवांग पृतिवीर सब तेके जनुप्रियोर नेता चन्मानिय मन्चो आजके गोलारा बस्ता भालो नोए किन्तु आज रुको बले जावो आठारो श्चने मोदी दे एस्चिलेन एवांग सिपिम सेख एगानो टेके आठारो एबार, मोदी एबार, मादि प्राशन दरी पुनो पमिते एस्चन एबार, शुनो टेके, शुनो आमिये राइजेर और्थमुंद्री फाइनांज मिनिस्टर आमाके जिग्गास कोरे औनेक भिरोधी दोले नेतारा मले जिस्टरुदा आपने की भावे पेंशेन दिलेन दुआजर टेका समाजिक भाथा की भावे दुआजर टेका दिलेन की भावे दिलेन दिये 20 परसेंट की भावे दिलेन दिया डाबलू देन ओना ना नो दुआजर दुआजर देन बेतोल दुगों कोरे अमिहोद देरके भूली आमाते चीपिएं बन्दो देरके आपना पारभे ना वोलो किहेंच पारभे ना आमिही बूली सो आप बुद्ती लागान मुदी थी आपला देर पाशे ने एन पारभ् tejना उनी जेवाबे साइच्चो करो चे लामा देर के पो तेक्टिक खेत्रे शेता हो तूलो नियो आगेर माचीर देवाल तीनेर छाथ ठाकले शेता काचा घर भीबचीत हो तो ना उना क्या आम ला बोलेची उनी बोलेचें तिप्राज जोन्नों निच्चे हो बेद एक मात्र राज्योत्य पुरा देन मातिर देवाल तीने छाथ ठाकले शेता काचा घर भीबचीत हो तो हो कारोन सीपिये मेर अवाले अर्थ भांदार प्राय खाली चीलो अर्थ भांदार सुन्नो ए सुन्नत के सुरू करेची हांगना एब हो मोदी जीर अशीर पादे आजके 2000 तका पेंशन दुई तीन लग्खो 25,000 घर 20 परसेंट दिये रास्ता घाट पास्टी हाईवे नाशनल हाईवे सोब उनी कोले दिये चें छूतरां आमी दिरिकायते कोटते चाहिना जार जोल्वाम्पला बशे आचें उनी बख्त पराग्बें आमी खाने येतर तो को कशा बोले जाबो 5 भुच्चोर मोदी जी अवैं भारदी जोनता पाठी आपना देर दाइद्वनियस चुद्वे एक दिन शुरूलोगव तारिक आपना दाइद्वनीन उनी आवार आपना देर दाइद्वने बेन एई बोले आमी आमार संकिप्त आलो जोना इकने शेस कुच्ची एमाग सभाई के जलाई नमस्कार एमुप्रणाम एवारे भारत वर्षे जशशी प्रधान मंत्री भारत वर्षे पीछे परा मानुशे रन्न दाता भारत वर्षो आबार जगत सभाई स्तेस्ट्र आशन लो आर्जन्न जिनी काज कुर्छे न सारा भारत वर्षे राष्टन आयक आमादेर जशशी प्रधान मंत्री एखन आलोचना रागबेन उनाके अनुरोद राक्षी उनार मुल्लबान आलोचना राखार जुन्न आमादेके सम्मदन करा जुन्न शकल कार्ज करता दे दारिये हाथ ताली दिये उनाके सागतो जानान जुन नुरुद राखछे मोदी, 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 जैमा त्रिपुरसंद्री, आमार प्रिय त्रिपुरावासी, भाई और बोनेरा, सबाई के नमुश्कार, खुलो मका, आपनारा केमो नाजेन, नौरंग भाईता, आप इतनी दूर दूर से, हम सभी को, एंडिये को, भाईजपा को, आशिरवाद देने आये हैं, और मैं अभी जब यहां आने में देरिशले हुई, कि हैली पैड़्च यहां तक, पूरे रास्ते भर, ऐसा लोग खड़े रहकर के आशिरवाद दे रहे थे, इतनी बड़ी तादाद में, लोग रास्ते पर खड़े थे, तो उनको अपणाम करते करते, आप तक पहुंचने में मुझे देर हो गई, और यहां भी मैंने देखा, दूर दूर तक जहां मेरी नजर जा रही है, लोग ही लोग दिखते हैं, मैं पहले भी इस मैदान में आच चुका हूँ और आज में मैं देख रहा हूँ, उमंग और उट्सां से भरा हुआ है मैदान, चुनाव के नतीजे क्या होने वाले हैं पक्का कर देता है, यह संयोग है, कल मैं यहां से सैकड़ों किलमेटर दूर लखनव शहर में था, और मजा देखिए, लखनव की पहचान भी गोमती नदी से है, आज मैं त्रिपुरा के गोमती जिले में हूँ, और यहां भी गोमती नदी जीवन की मुख के धारा है, यहां चाबी मारा और तिर्थ मुख जैसे आस्ता के अनेक केंद्र है, मैं हर आस्तास्तल पर अपना सीज जुखा करके प्रणाम करता हूँ, साथियों, आपका इतनी बड़ी संख्या में हमें यहां आशिरवाद देने के लिए आना, भाजपा सरकार की बापसिका, यह एलान है, एलान, आपका रिकोर्ड संख्या में यहां आना, हमारे विरोधियों की तो निंदी खराब कर देगा, आज पूरा त्रिपूरा कह रहा है, सब दूर से एक ही आवाज आ रही है, रास्ते में लोगों से मैं सुन रहा था, यहां सुन रहा था, एक की नारा, एक की जैगोस, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, भाईयों बहनों, जिस प्रकार से आप लोगों का समर्थन मिल रहा है, और पांच साल पहले, जब मैं आपके बीच भाजपा सरकार के लिए आशिरवाद मांगने आया था, हमारे सारे साथी नए थे, अनुवाव कम था, लेकिन आपको हमारी इमामदारी पर फरोसा था, त्रिपुरा की बढ़ाई के लिए हम काम करेंगे, इस पर आपका फरोसा था, और आपने हमें सेवा का मोका दिया, और उस समय मैंने कबादा किया था हिरा, याद होगा है चाई आरे हिरा, हिरा विकास यानि हाइवे, हाइवे, इंटरनेट, रेलवे और एरवेस से जुड़ा विकास, भाजपास सरकार ने बीते पांच वर्षों में दिन रात महनत करके, इस वाइदे को जमिन पर उतारने के लिए काम किया है, आज देश पर से जो लोग यहां आते हैं, जो लोग मात्रिपुर सुंदरी के दर्शन करने आते हैं, वो इस हीरा का अनुभव के साक्षी बन रहे हैं, अगर तला में महराजा बीर बिक्रम एरपोर्ट पर उतरने वाले लोगों को एरपोर्ट देखते ही पता चल जाता है कि त्रिपुरा कितना भग्व है, त्रिपुरा कितना दिव्व है, त्रिपुरा कितना वाइब्रेंट है, त्रिफुरा में हाइवे और रेल्वे नेट्वर्क पर भाजपा सरकार ने बहुत काम किया है लेप्त और कॉंग्रेस के सासन में यहां हजारों गाव ऐसे थे जिन तक कभी सडक ही नहीं पहुँच पाई थी बीते पांच साल में यहां के करीब करीब पांच हजार गावों तक हमारी सरकार ने सडक पहुँचाई है बीते पांच सालों में त्रिफुरा में मोबाइल और इंटरनेट कनेक्टिविटी भी बहुत मजबूत हुई है अब तो यहां के दूर सुदूर ग्राम पंचायतों तक को 4G कनेक्टिविटी जोड़ने का काम तेजी से चल रहा है साथियों यह मेरा त्रिफुरा के लोगों से वाइदा है कि फिर से भाजपा सरकार बनने के बाद त्रिफुरा के विकास में और तेजी आएगी आपके सपने साकार होंगे मेरे त्रिफुरा के भाईयों भहनों मेरी बात याद रखिएगा 16 परवरी को त्रिफुरा में हर वोट भाजपा को पढ़ना चाहिए कमल के निशान पर पढ़ना चाहिए साथियों भाजपा को दिया आपका एक एक वोट बहुत अनमोल है आपके वोट की जो शक्ति है वो त्रिफुरा को विकास की नई उचाहिपर ले जाएगी आपका भी और आपके बच्चों का भी भविश सुरक्षित करेगा सुनिश्चित करेगा आपके एक वोट की शक्ति त्रिफुरा को विनासकारी ताकतों से भी बचाएगी हाद आप याद रखिए जिन लोगों ने त्रिफुरा में बरसों बरसाशन किया उन लोगों ने यहां के हालत कैसा बना कर रखा था यहां के जनजातिय साथी यहां के गरीब यहां की माताएं बेहने महिलाएं यहां के युवा सभी को लेप्ट और कॉंग्रेस के सासन में उनकी जिन्दगी जीना मुश्किल कर दिया था सपने चूर चूर कर दिये थे बच्चों को राज्य छोड़कर के बाहर जाने के लिए मजबूर कर दिया था गाह हो गरीब हो या फिर कर्मचारी व्यापारी हो या छोटा कारोबारी बिजली पानी पाना भी उनके लिए लोहे के चने चबाने जैसा था मुल्भूत आवशक्ता भी उनको नहीं मिल पाती लेकिन जिनोंने पहले दिली बें त्रिपुरा में शाचन किया उन्होंने इन सुविधाओं की कभी परवाई ही नहीं की जिनोंनों सालों साल बारी बारी से त्रिपुरा को लूटा त्रिपुरा के लोगों को गरीबी में रखा अभाव में जीने के लिए मजबूर किया आज बही लोग कभी आमने सामने थे अब चंदा लेने की आदत जाती नहीं है इसलिए फिर से साथ आ गए है ये चंदा के लिए आए है आपका बला कर लेकले नहीं आए है इसलिए त्रिपुरा के लोगों को कॉंग्रेस लेप की दूधारी तलवार से सतर्क रहना है साथियों मा त्रिपुर सुंद्री के आशिरवात से डबल इंजिन की सरकार त्रिपुरा को एक नई पहचांद दी है त्रिपुरा अब पिछडे पन से निकल रहा है विकास के अनेक पैमानों पर आगे बढ़ रहा है वो त्रिपुरा जो कभी खूद अंद्रे में रह लेकले के मजबूर होता था यहां के शासकों ने घर को भी अंद्रे में और जिंदगी को भी अंद्रे में दुबो के रखा था आज मेरा त्रिपुरा पडोसी देश बंगला देश को भी बिजली दे रहा है भाजपा सरकार ने त्रिपुरा के साड़े तिन लाक गरीब परिवारों को मुप्त बिजली कनेशन दिया है भाजपा सरकार ने तिपुरा के चार लाग परिवारों को नल से जल की सुविधा दी है और जब नल से जल आता है ने तो ये माता और बहनों का अशिरवात का पाइपलाइन सिधा दिल्ली मेरे गर में खुलता है आशिरवान मुझे पर बरसते रहते हैं ये माता और बहनों के अशिरवात जब जब उनका नल खोलते न वो पहले मोदी को अशिरवात देते हैं मेरे प्यारे भाईयों भेनों वो दिन दूर नहीं जब त्रिफुरा के हर घर में चोबी सो गंटे बिजली आएगी हर घर में पाईप से पानी पहुचेगा भाईयों बहनों मैंने अपने जीवन का बहुत का समय मैं आदिवासी भाई बेहनों के बीच में जन जाती परिवारों के बीच में गुजा रहा है मैं गरीब का दुख समझता हूं जन जाती परिवारों की चुनोतियों समझता हूं इसलिए भाजपा सरकार गरीब माताओ बैनों जन जाती परिवारों का जीवन आसान बनाने के लिए दिन रात मेहनत कर रही है दिल्ली की भाजपा सरकार भी कर रही है और त्रिपुरा की भाजपा सरकार भी कर रही है आप याद कीजिए पात साल पहले जब यहाँ सीपीम की सरकार थी तब गरीब के राशन को गरीब का चूला जलता नहीं था आपके अधिकार के राशन को यह सुप सीपीम की चंदा वाली कंपनी लूट लेती थी लूट लेती थी गरीब राशन चाहता था लेकिन वामपन्थी उस राशन को लूट लेते थे आपने वामपन्थियों को त्रिपुरा से हटाया डबल इंजिन सरकार बनाई और इसका नतीज़ा आत्रिपुरा का हर नागरिक देख रहा है आत्रिपुरा के हजारों परिवारों को मुत्त राशन मिल रहा है पूरा राशन मिल रहा है इससे सबसे अधीक हमारी माता ये बहनों की परेशानी कम हुई है साथ्यों मैं कभे नहीं बूल सकता कि दिल्ली में सरकार बनने के बाद किस तरह हम गरीबों को घर के लिए प्रयास करते थे हमारी सरकार दिल्ली से पैसे भेचते थी लेकिन उस समय जो वाम पंतियों की यहां सरकार थी उसको गरीबों के घर बनाने में कोई दिल्चस्पी नहीं थी वो त्रिपुरा के गरीबों को घर मिले यह चाहते ही नहीं थे पाँच साल पहले आपने जब डबल इंजिन सरकार बनाए तो गरीबों के घर बनाने में तेजी आई बिते पाँच साल में भाजपाँच सरकार ने त्रिपुरा के करीब करीब तीन लाग गरीब परिवारों को पक्के घर बना कर दिये और मैं आज त्रिपुरा के हर गरीब से और एक माइदा कर रहा हूं जिन गरीबों को अब तक पीएम आवाज योजना के पक्के घर नहीं मिले हैं मेरे बात में बरोस्य करना उन्हें भी बाजपाँच सरकार बनने के बाद पक्के घर बनाने का काम तेख कर दिया जाएगा एक भी गरीब को फुटपाथ पर जिन्दगी जीनी न पड़े एक भी गरीब को जुग्गी जोपडी में जिन्दगी जीनी न पड़े यह सपना और संकल्प लेकर के हम आपके चर्णों में बैठे हैं इस बार के बजेट में मोदी सरकार ने गरीब के घरों के लिए लगबाद 80,000 करोड रुपया अलग से रखे हैं वो पैसे गरीबों के घर बनाने के लिए ही खर्च होने वाले हैं साथियों PM आवास के घरों ने एक और बहुत बड़ा काम किया है त्रिपुरा में यह जो घर मिले हैं इन में से अधिकतर घर मेरी माताओं बहनों के नाम पर आवंटित किये गए है आज गरीब परिवारों की जन जातिय समाज की हजारों माताओं बहने पहली बार घर की मालकिन बनी है ताथियों भाजपा सरकार गरीबों की सरकार है गरीबों का हिच सर्वों परी रखने वाली सरकार है त्रिपुरा के लोगों को जो सामाजिक बत्ता मिला करता था उसमें भी भाजपा सरकार ने रिकॉर्ड बृद्धी की है ये भी भाजपा एंडिये सरकार ही है जिसने सामाजिक बत्ते को पांसो रुपिये से बढ़ा कर दो हजार रुपिये किया है भाई और बहनों इस वर्ष के बजेट में कुछ और बड़ी गोशनाएं हैं जिनका लाब त्रिपुरा की बहनों को होगा जन जातिये समाज को होगा पहली बार बहनों के लिए एक विशेश बत्त योजना लेकर हम आए हैं हम पहले हमने लाकों बेहनों के बैंक में जंदन खाते खोले अब उनमें जमा पैसों को बनाने का प्रबंद कर रहे हैं मैला सम्मान बचत पत्र में बहने दो लाक रुपिये तक की बचत कर सकती हैं इस पर सबसे अधिक ब्याज मिलेगा साथियों जिन जीलों में आदिवासी आबादी अधिक है बहां एक लब्य मोडल स्कूल हम बहुत तेजी से खोल रहे हैं कल त्रिपुरा में भाजपा ने जो अपना संकल्प पत्र जारी किया है उसमें भी आदिवासी कल्यान पर बहुत बल दिया गया है साथियों भाजपा सरकार आदिवासी और उनके परिवार का कल्यान और आदिवासी गवरों इसके लिए कितनी प्रतिवद्द हैं ये भी मैं आप लोगों को याद कराना चाहता हूं नव वर्थ पहले कॉंग्रेस और सिपियम वाले जब दिल्ली में एक साथ सरकार चलाते थे तब आदिवासी खेत्रों के विकास के लिए सिरफ पचीस हजार क्रोड उप्ये का बजेट था आज जब भाजपा की इंडिये की सरकार है तो ये बजेट बढ़ करके एक लाख करोड उप्ये से जादा हो चुका है इस पैसे से आदिवासी साथियों के लिए विकास के सैक्रों काम हो रहे हैं यही कारण है कि आदेश में जहां भी चुना होते हैं तो जनजातिय समाच भारी संख्या में भाजपा को समर्फन देता है अब यह भी खुजरात में चुना हुआ आदिवासी समाज ने करीब करीब सत्प्रतिशत सीटें बीजेपी को जिता दी यहां त्रिपुरा में भी में जनजातिय समाज में बीजेपी के लिए बहुत अधिक समर्फन देख रहा हूँ भाई और बेनों डबल इंजिन सरकार के सुशाचन का एक और बड़ा लाबारती हमारे किसान भाई बेन है और उसमें भी छोटे किसान है बीते पांच वर्षों में त्रिपुरा के किसानों को प्रदान मंत्री किसान सम्मान नीदी के तहर पांच सो करोड रुपी मिल चुके हैं यहां गोमती चिले के भी 40,000 किसानों के बैंक खातों में 80 करोड रुपीय से अधिक बेजे गए हैं और कोई बचोलिया नहीं, कोई चंदा नहीं, कोई कटकी कमपने नहीं, सिद्धा किसान के खाते में पैसा याद कीजिए, धान की सरकारी खरीद को लेकर किसानों को पांच साल पहले तक कितनी परेशानी होती थी डबल इंजिन सरकार धान खरीच से जुड़ी प्रक्रिया को सरद बना रही है बीते पांच वर्सों में यहाँ धान उगाने वाले हजारों परिवारों को भी करोड़े रुपिये MSP पर मिले हैं डबल इंजिन के सरकार के प्रयासों से त्रिपुरा के अनेक फॉल और सबजियां अब विदेश एक्सपोर्ड हो रहे हैं त्रिपुरा के रबर किसानों के लिए भी निरंतर नई संभावराय बन रही है रबर बोड के माध्यम से त्रिपुरा में रबर की पादावर का एरिया बढ़ाने के लिए प्रयास किये जा रहे हैं यह इसलिए जरूरी है कि भारत में गाडियों की डिमान लगातार बढ रही है गाडिया बढ़ेगी तो टायर की दिमान बढ़ेगी टायर के लिए त्रिपुरा के रबर की दिमान बढ़ेगी इसलिए आने वाले समय में त्रिपुरा के बड़े और हमारे रबर किसानों के लिए बहुत आउसर आने वाले हैं साथ क्यों भाजपास सरकार के एक और बड़े अभ्यान से भी त्रिपुरा के छोटे किसानों को बहुत लाभावने वाला है। काउं पैदा होते हैं ऐसे अनाज को देश अब स्री अन्न के रुपे देश दुनिया तक पहुंचाएगा। इसके लिए छोटे किसानों को मदद और प्रोत्साहन दिया जा रहा है। साथियों त्रिपुरा में आज शांती हैं अच्छी कनेक्टिविटी हैं इसलिए यहां के युवाओं के लिए रोजगार की संभावना एब बढ़ रही है। त्रिपुरा के पास तुरिजम का बहुत पोटेंशल है। विशेश रुप से आस्था, आध्यात्म, तिर्थी आत्रा से जुड़े तुरिजम के लिए त्रिपुरा विख्यात है। गोम्ती उदैपुर सही इस पुरे शेत्र तो त्रिपुरा की परियतन राजदानी भी कहा जाता है। उदैपुर की पैचान तो मंदिरों के शहर के रूप में है। यहां साथ में ही भुमनेश्वरी मंदीर, कुनाबती मंदीर, शीव मंदीर, जगनाद मंदीर, गोपिनाद मंदीर अंगिनित पवित्र स्थान है। चवी मुरा भी पूरे पुर्वत्तर का एक बड़ा टूरिस एट्रेक्शन सेंटर है। अपनी इस दरोवर का विकास सिर्फ भाजपा सरकार कर सकती है। डबल इंजिन सरकार कर सकती है। अपनी संस्कृति को हीन भावना से देखने वाले लेप्त और कॉंग्रेस के लोगों ने अतीत में भी कुछ नहीं किया और आगे भी ऐसी कोई संभावना नहीं है। आज अगर स्वच्चता के लिए तृपुरा को नई पहचान मिली है तो ये भी डबल इंजिन सरकार के कारण मिली है। कि इसलिए तृपुरा में तुरिजम के विकास के लिए रोजगार के लिए डबल इंजिन सरकार ज़रूरी है। इतना ही नहीं भाईयों बेनों ये लेख पाले एक राज्य में राज करते हैं आप कोविड की इतनी भैंकर महामारी आई इतनी बेरी बिमारी आई जादा से जादा बिमार होने वाले लोग उसी राज्य में थे अधिक्तम लोगों को मरने की नौबद भी उनके ही राज में आई हमारा त्रिपूरा बच गया इतनी भैंकर बिमारी आने के बावजुद भी त्रिपूरा के नागरिक बच गये क्योंकि भाजपा की सरकार आपकी जिन्दगी के लिए दिन रात महनत करने वाली सरकार है अगर यहां भी पहले वाले वामपंती होते तो त्रिपूरा भी इस भैंकर महामारी कोवीड में पता नहीं कितने ही परिवारों के हमारे स्वजन हमें खोने पड़ते हैं साथियों सोला फरवरी को जब आप लोग बोट डालने जाएं तो एक और बात याद जरूर रखें कॉंग्रेस और लेप यह दोनों पार्टियों गरीबों को और गरिब बना देती हैं यह गरीबों के नाम पर नारे लगाती हैं लेकिन उन्हें गरीबों का दर्द कभी दिखाई नहीं दिया इसलिए देश में जब तक इनकी सरकारे रही है जिन राज्यों में इनकी लगातार सरकारे रही वहां गरीब ही मरता रहा गरीब ही बरता बरबाद होता रहा स्रमीग ही लूटाता गया इनके राज में कुछ इने गुने परिवार वो ही मोच करते रहिए वो ही फलते फुलते रहे आपको एक बात और मैं ध्यान दिलाना चाहता हूँ कॉंग्रेस और लेप दोनों दल जहां भी रहे वहां गुंडों के ब्रष्टाचारियों के गिरों बनाते इनके राज में शान्ती और इमांदाली के लिए कोई जगह नहीं होती एक दुसरे को किसे न किसी बहाने से लडाना यही इनकी राजनिती रही है तीसरी और एक बात हमारे त्रिपुरा के लोग तो बलीपाती जानते हैं कॉंग्रेस और लेप के लोग देश की जनता के प्रती रती भर भी इमांदार नहीं है यह लोग एक राज्य में लड़ते हैं और दूसरे में राज्य में आकर दोस्ती कर लेते हैं यह केरल में कुष्टी करते हैं कॉंग्रेस वारे और बाम वाले और त्रिपुरा में दोस्ती करते हैं उन पर कौन भरोसा करेगा उनकी बातों में को विश्वास करेगा क्या और लेकिन मैं एक बात से बहुत तसल्ली में हूँ अब त्रिपुरा की जनता ने भी ठान लिया है वाम पंतियों ने दसकों तक यहां जो कुशासन दिया है अब फिर से त्रिपुरा में वो बर्बादी के मंजर आने नहीं देना है अब ऐसे बुरे हाल मैं अभी जब हैली पैड़ पर उतरा कुछ लोग महां मिजर मिले मैंने पुछा क्या है भाई चुनाव का हाल जड़ा बताईए फिर मैंने पुछा माताओ बेहनों का क्या है तो एक दम से बोल पड़े अरे साब माता है बेहनों तो सब बोट डालने वाली मैंने का क्या बात है बोले पहले यहां माताओ बेहनों का बेटियों का जीवन बहुत मुश्किल था अकेले घर से बाहर निकल नहीं पाती थी अत्याचार बलाक्तगार परिशानियां हर बेटी को सहनी परती थी जब से भाजपा की सरकार आई है हमारे त्रिप्वरा की बेंड बेटियां माताओं चाकर के सम्मान के साथ जी रही है देर रात भी करके बाहर निकल पा रही है और इसलिए यह जो शान्ती मिली है यह जो सुख सकुन मिला है यह हमारी बेटियों के मन में भाजपा की ताकत का आज वो जन्णा लेकर के निकल पड़ी है और इसलिए बोले आज पूरा त्रिपुरा की माताओं बेने शांती मिली है उसके कारण सुरक्षा मिली है उसके कारण भाजपा को पूरी तरह से समर्थन करने वाली है भाजयों बैनों यह जरूर पूरी कोशिश कर रहे हैं उनके राजनीतिक है तु सित्च कर लेक लिए हमारी विरोधी बोटों को बिखरना चाहते बटवारा करना चाहते और छोटी मोटी बोट कटाओ पार्टी अभी मैदान में आकर के सपने देख रहे हैं कि चुनाव नतीजा आने के बाद हमें हमारी कीमत मिलेगी भाजयों बैनों एक खरीद विक्री के सपने लेकर के जो निकले पड़े हैं उन्हों तो अभी से ही गर में बंद कर दो उनको कभी चुनाव जीत नहीं मत देना मैं तो आपसे यही करूँगा कि आपको सिर्फ और सिरफ भारतिय जन्ता पार्टी को जिताना है बारतिय जन्ता पार्टी के साथी दलों को जीताना है आपको सिर्फ और सिरफ आपके भविश्य को देखना है तिपारवा के विकास को चुनना है त्रिपुरा में डबल इंजी सरकार को चुनना है मैं आपको बरोसा दिलाता हूं कि आने वाले कुछ सालों में त्रिपुरा की नहीं उचाई पर पहुँचाने में हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे और मैं आपको वदा करता हूं मैं बार-बार त्रिपूर आया हूं है यहां भी मैं आपके बात प्र एक बार आया हूं पिपूरा के पती मेरा कितना प्यार है वह आप मेरे व्यहवार से देखते हैं आपने मुझे दिल्ली में सेवा करने के लिए बिठाया है मैं पांच साल त्रिपुरा की सेवा में लगा रहा आगे भी त्रिपुरा की बलाई के लिए एक कदम भी पीछे नहीं अटोंगा ये मैं बादा करने आया हूँ भाईयो बैनों मेरा आपसे एक आग्रह है यहां इतनी बड़ी संग्या में आप आये हैं गाव में भी अनेक परिवार हैं माताए बैने हैं जिनके दर्शन करना मेरा सवबाग्य होता है लेकिन कभी-कभी समाय भाव में हो नहीं पाता है इसके लिए मुझे आपकी मदद चाहिए करेंगे मदद मदद करेंगे हाथ दोनों उपर करके बोलिए मदद करेंगे पक्का करेंगे और जोर से बोलिया हाथ उपर करके बोलिए मदद करेंगे मेरा एक काम करेंगे पक्का करेंगे 16 तारिक के पहले आप गर-गर जाएए और उनको बताएए कि मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आकर के आप सब को नमस्कार बेजा है मेरे नमस्कार पहुचाएंगे हर गर में पहुचाएंगे मेरी याद पक्की करेंगे आप जब मेरे नमस्कार वहां पहुचाएंगे न तो उन सभी के इन माशिरबाद मुझे मिलेंगे ताकि मैं दिल्ली में और ज्यादा देश की सेवा कर पाऊंगा त्रिफुरा की सेवा कर पाऊंगा इसलिए मेरा इतना काम करना है करेंगे ना बोल भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बंद करदा है झाल झाल